नमस्कार दोस्तों। दोस्तों लास्ट वीडियो के अंदर में हमने चंद्रयान टू के बारे में डिस्कस किया, तो इस वीडियो के अंदर में हम उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। बेसिकली हम मून के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो Chandrayan 1 डिस्कस किया, Chandrayaan 2 डिस्कस किया, अब उनके छोटे-छोटे सब टॉपिक उनको डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट हमारे पास में चंद्रयान से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आ रही है। ये क्या बोल रही है? ये इन्फॉर्मेशन बोल रही है Chandrayaan 2 से हमें डाटा रिसीव हुआ। तो इसमें कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक फैक्ट याद रखना है। उससे पहले डाटा Chandrayaan 2 हमारा गया था 2019 के अंदर में, अब उसने डाटा रिलीज़ किया, उस पर्टिकुलर डाटा को पब्लिक डोमेन के अंदर में और दूसरे साइंटिस्ट के लिए ओपन कर दिया गया। तो रिसेंट के अंदर में ये हुआ। और याद क्या करना है इसके अंदर में, याद करना है कि जब भी कोई डाटा मिशन से कलेक्ट किया जाता है, वो कोई ऐसा तो होता नहीं कि डायरेक्टली आपके मतलब एक दो एम बी की फाइल होगी, वो काफ़ी बड़े काफ़ी जी बी के अंदर में डाटा होता है और काफ़ी कॉम्प्लेक्स वे के अंदर में होता है। वो ऐसा नहीं होता डायरेक्ट आपको बताएगा कि देखो हमने वाटर फाइंड किया, देखो हमने आयरन फाइंड किया, वो ऐसे पता नहीं चलता, उसके लिए कैलकुलेशंस करनी पड़ती हैं जो रॉ फॉर्म के अंदर डाटा होता है। तो पहले अगर आपने डाटा प्रेजेंट करना हो साइंटिफिक कम्युनिटी वगैरह को या नॉर्मल पब्लिक को डाटा प्रेजेंट आपने करना है, तो उससे पहले आपको क्या करना पड़ता है, कुछ स्टैंडर्ड है उनको आपको, उनका आपको पालन करना पड़ता है। आपका डाटा पीडीएस स्टैंडर्ड का होना चाहिए। तो पीडीएस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम नहीं है ये, आपको ध्यान रखना है। अगर बोला गया पीडीएस फोर या सिंपली पीडीएस आपको बोला गया, sometimes in news is related to which of the following, space technology, artificial intelligence, three D printing या फूड, फूड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो आपको पता होना चाहिए कि पीडीएस सिस्टम हम चंद्रयान की बात कर रहे हैं, मतलब स्पेस की बात कर रहे हैं, तो ये स्टैंडर्ड आपको फॉलो करने पड़ेंगे, जिसके अंदर आपका डाटा जो होगा उसको पीयर रिव्यू करवाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि मतलब वो एक्यूरेट है या नहीं, उसके बाद में उसको आप दोगे पब्लिक डोमेन में। तो बस याद करना है पीडीएस, बाकी कुछ याद नहीं करना। पीडीएस किस चीज़ से रिलेटेड है बस, बाकी ये इन्फॉर्मेशन कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वैसे उतना ज़्यादा मतलब ये पीडीएस भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसे सुना हो तो काम आ जाएगा आपके। और इसरो के द्वारा जो भी मिशन वगैरह लॉन्च किए जाते हैं उन सब का जो डाटा होता है उसको कहाँ पे स्टोर करते हैं, उसको स्टोर करते हैं हमारे पास में एक सेंटर बनाया गया है, Indian space science data centre, जिसको बनाया गया था हमारे द्वारा 2008 के अंदर में। 2008 के अंदर इसरो के अंदर बना था ये। इसके बारे में जानना कुछ ज़्यादा आवश्यक नहीं है, बस ये छोटी सी बात है, आपको ध्यान रखना है। और इनका एक पोर्टल है प्रधान, उस प्रधान पोर्टल के ऊपर में आप, आप इन्फॉर्मेशन वगैरह ये एक्सेस कर सकते हो। तो ये ध्यान रखना है पी डी एस फोर बस। फिर आता है Chandrayaan 3, इसके अंदर में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। Chandrayaan 3 अभी मतलब लॉन्च होगा, ये अभी कोविड के कारण और ज़्यादा पोस्टपोन हो गया, तो एक्चुअल में कब लॉन्च होगा अभी कोई गारंटी नहीं है, बस ध्यान रखना है। Chandrayaan 2, अ, के अंदर में हमारे दो कंपोनेंट जो फेल हुए थे उनको सिर्फ लॉन्च किया जा रहा है इसमें। तो Chandrayaan 3 कोविड के कारण डी-, डिले हो चुका है, अब 2022 या 2021 कभी भी हो सकता है। ये 600 करोड़ का मिशन होगा और इसमें लैंडर और रोवर होंगे। तो Chandrayaan 2 में क्या था, एक ऑर्बिटर था जो कि घूमने वाला था मून के अराउंड, एक था लैंडर जिसने कि लैंड करवाना था सरफेस के ऊपर और उसके अंदर से रोवर निकल के ट्रैवल करने वाला था। तो इसमें हमारा फेल हुआ सिर्फ लैंडर और रोवर, वो सॉफ्ट लैंड करने के लिए आराम आराम से लैंड करने में फेल हुआ, उसी कारण उसको कंपेंसेट करने के लिए Chandrayaan 3 लॉन्च किया जा रहा है।
अब चंद्रयान थ्री के अंदर में हम ऑर्बिटर लॉन्च नहीं कर रहे because वो तो हमने पहले से लॉन्च कर दिया था, तो बस इतना याद रखना है। और साउथ पोल के ऊपर लॉन्च होगा ये, साउथ पोल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो तो हमें पता ही है। अब अब Chandrayan 1 फाइंडिंग, ये भी हमारे पास में न्यूज़ के अंदर था, Chandrayan 1 से कुछ फाइंडिंग आई। वैसे तो ये भी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे प्रीलिम के लिए, Chandrayan 1 इंपॉर्टेंट था, उसके ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं। जैसे मैं आपको बताता हूँ, नाविक सिस्टम है हमारे पास में, हमारा इंडिया का जो जीपीएस सिस्टम है बेसिकली वो। अब उसके बारे में आप काफ़ी न्यूज़ सुनते होंगे कि यूएस ने उसको कंपेटेबल सिस्टम बना दिया, अपने साथ में उसको अप्रूव कर दिया, क्वालकॉम वाले ने प्रोसेसर बना दिया। वो न्यूज़ है जस्ट, उसके ऊपर कोई आपका क्वेश्चन नहीं बनेगा कि इन्होंने बनाया या नहीं बनाया। बेसिक के ऊपर आता है, उसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, उसके ऊपर आ चुका है। तो साइंस में ऐसा ट्रेंड है कि जनरली साइंस के अंदर काफ़ी सारी टेक्नोलॉजी होती है, तो यूपीएससी फिर से रिपीट नहीं करती क्वेश्चन। तो इस केस के अंदर में हमारे पास नाविक के ऊपर फिर से क्वेश्चन आने के चांसेस कम है। अब उसके ऊपर छोटी मोटी पढ़ते रहो कि आज क्वालकॉम ने कर दिया, कल स्नैपड्रैगन ने उसको कर दिया, कल किसी और ने किया। ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन, जैसे चंद्रयान की फाइंडिंग मिली, इसकी फाइंडिंग मिली, मेन मिशन इंपॉर्टेंट है, बाकी ये छोटी मोटी फाइंडिंग चलती रहती हैं। बट हम कवर कर रहे हैं तो हम कवर कर लेंगे, अदरवाइज आपको मतलब छोटी बॉल बाई बॉल छोटी छोटी चीज़ें देखने की आवश्यकता नहीं होती कि कब क्या हुआ। जैसे गगनयान के अंदर में अब रशिया से हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, अब हमने फ्रांस से कॉन्ट्रैक्ट किया, अब यूएस से कर लिया, ये बॉल बाई बॉल कमेंट्री और ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब ये टाइम ख़राब करेगी आपका। जो आपके सोर्स होते हैं करंट अफेयर इन्फॉर्मेशन के, उनके अंदर में तो इनको डालते रहते हैं बॉल बाई बॉल, ये हुआ वो हुआ, अब इसके बाद ऐसा होगा, उसके बाद ये होगा। आपको सिर्फ कोर इशू कवर करना है बस, उसके बाद उसको छोड़ दो, उसके बाद में फालतू में उसके ऊपर नहीं। जैसे रफेल है, अब रफेल के ऊपर में हमारा दो तीन साल में उसको खींच खींच के खींच खींच के चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं। एक बार उसके बारे में चीज़ें कवर कर लो, उसके बाद में बार बार जाके फिर रफेल रफेल करते रहो, वो सब चीज़ें काम की नहीं होती, क्योंकि कल को एक एक इन्फॉर्मेशन आती जाएगी कि रफेल के अंदर में ये वाला यहाँ पे मतलब पहले आठ हार्ड पॉइंट थे, अब नौ हार्ड पॉइंट बन गए, उसका विंग स्पैन इंक्रीज कर दिया गया, उसमें मीटियोर मिसाइल लगा दी गई। ऐसे बॉल बाई बॉल आपको सुनने की आवश्यकता नहीं होती। ओके, तो इस केस के अंदर में भी Chandrayan 1 पता होना चाहिए। फाइंडिंग के अंदर में एक छोटी सी बात हुई बस, वो इंपॉर्टेंट नहीं है प्रीलिम के लिए ना मेन्स के लिए। तो ये हमारे पास में सात दिसंबर दो हज़ार बीस की बात है। इसमें फाइंड आउट किया गया कि मून का जो पोल वाला सरफेस है वो रस्ट कर रहा है। अब पहली बात तो आप सोचोगे कि Chandrayan 1 दो हज़ार आठ में लॉन्च किया गया था, दो साल का मिशन था, लेकिन ये दो हज़ार नौ के अंदर में बंद हो गया, इसका कॉन्टैक्ट लॉस हो गया। अब जैसा मैंने आपको बताया, जब इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं तो वो डायरेक्ट नहीं बताता हमने ये ढूंढा वो ढूंढा, काफ़ी सारा डाटा होता है, काफ़ी बड़ी बड़ी फाइल्स होती हैं। अब उस जो जितनी फाइल होती हैं उनको सालों सालों तक, आप दस बीस सालों तक उनका डाटा निकालते रहते हो, खंगालते रहते हो, उनमें कुछ मिला या नहीं मिला। और उस डाटा को भी हम जैसे लोग नहीं खंगाल सकते, क्योंकि हमें तो कुछ पता भी नहीं चलेगा कि एक्चुअल में कौन सा डाटा है, किस चीज़ का डाटा है। उसको देखा जाता है काफ़ी टेक्निकल टीम के द्वारा। उसके बाद तभी ये दो हज़ार आठ वाला मिशन है, अभी भी इसका डाटा वगैरह खंगाल रहे हैं और नई चीज़ों के बारे में पता करने की कोशिश कर रहे हैं। तो Chandrayan 1 मिशन के अंदर में यहाँ पे एक था mineralogy mapper M three. Chandrayaan 1 तो इंडिया का मिशन था, लेकिन उसके अंदर एक इंस्ट्रूमेंट था एम थ्री मिनरलॉजी मैपर, जो कि यूएस का मिशन था, यूएस का एक इंस्ट्रूमेंट था उसके ऊपर। यूएस उसका जो यूएस का जो मिशन था उसके अंदर जो डाटा है उसको यूएस चेक कर रहा था और उन्होंने पाया वहाँ पे कि वहाँ पे रस्टिंग देखने को मिल रही है, मतलब जंग लगा हुआ है, साउथ पोल के ऊपर जंग लग रहा है। अब इन्होंने बोला जंग अगर लग रहा है वहाँ पे तो क्या होना चाहिए, एक तो आयरन होना चाहिए, ठीक है, ऊपर से ऑक्सीजन होनी चाहिए और वाटर होना चाहिए। तो मतलब ऐसा इनके द्वारा अनुमान लगाया जा रहा है। अब ये क्या ये इंपॉर्टेंट है, ये फालतू की इन्फॉर्मेशन है, इसका कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे हिमेटाइट इनके द्वारा बोला गया, हिमेटाइट हो सकता है यहाँ पे, जो कि क्या होगा, आयरन, एफ ई आयरन और ऑक्सीजन। तो बेसिकली जंग लगी हुई मेटल इनके द्वारा फाइंड की गई, तो ऐसा बोल रहे हैं कि जंग लगी हुई मेटल है, और कैसे लगी होगी उसमें काफ़ी सारी बातें हैं, लेकिन हमें जानने की आवश्यकता नहीं है, तो हम इसको स्किप करेंगे। उसके बाद आता है एक छोटा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक जियोटेल का। अब जियोटेल क्या होती है, कब बनती है, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, वो इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चंद्रयान टू मिशन जो था अक्टूबर 2019 के अंदर में ये जो था मूव किया था जियोटेल वाले रीजन से, और वहाँ पे मतलब उसके बाद जब इस रीजन से मूव करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी आप ऑब्जर्वेशन कर सकते हो सरफेस की। तो कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया गया, क्लास इंस्ट्रूमेंट जो हमने चंद्रयान टू में देखा, जो एक्स रे स्पेक्ट्रोमीटर है, उससे इन्होंने ऑब्जर्व किया इसके ऊपर कुछ भी। तो हमें क्या ध्यान रखना है, जियोटेल, जियोटेल क्या होता है और जियोटेल ने किया क्या, उसके बारे में हमें फोकस करना है। तो सबसे पहले जियोटेल देख लेते हैं, जियोटेल क्या होता है। हमारी अर्थ, ये हमारे पास अर्थ आ रही है, अर्थ के अंदर आपको पता है मॉल्टन फॉर्म के अंदर में आयरन और अदर कंपाउंड घूमते रहते हैं अर्थ के कोर के अंदर में, वो घूमते घूमते एक मैग्नेटिक फील्ड बनाते हैं, ठीक है। ये अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड है और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये हमें बचाती है सोलर विंड से। सोलर विंड क्या होती है, सन भी चार्ज पार्टिकल छोड़ता रहता है पूरी डायरेक्शन के अंदर में। सन जितना सन का एरिया होता है, जैसे गुंडा होता है उसका एक एरिया होता है पूरा, सन इतना सन का सरफेस होगा, लेकिन वो काफ़ी बड़े एरिया के अंदर में सोलर सिस्टम के एजिस तक वो अपने पूरी चार्ज पार्टिकल की हवाएँ छोड़ता रहता है अपने आसपास, क्योंकि वो गर्म है तो वो छोड़ता रहता है वैसे जहाँ तक काफ़ी दूर दूर तक उनको छोड़ेगा। अब ये वाली जो सोलर विंड्स आती हैं ये अर्थ के ऊपर काफ़ी डिसरप्शन कॉज कर सकती हैं, बेसिकली जीवन को इम्पॉसिबल कर देंगी ये अगर, अगर अर्थ का मैग्नेटोस्फीयर ना हो तो। लेकिन अर्थ का मैग्नेटोस्फीयर हमें बचाता है इससे, तो ये उससे इंटरेक्ट करके उसको बाहर ही रखती है ताकि हम बचे रहें। इसीलिए जब अर्थ से हम बाहर जाने लगते हैं तो रेडिएशन का खतरा इंक्रीज हो जाता है, बिकॉज अर्थ में तो मैग्नेटिक फील्ड अर्थ की हमें बचा रही है, लेकिन ये हमें अदर प्लेनेट के ऊपर या जब हम स्पेस से बाहर जाएंगे तो वहाँ पे हमें ये नहीं बचाती। इसीलिए जो हमारे साइंटिस्ट हैं जो स्पेस में जाते हैं उनको भी काफ़ी प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ पे इशू ये आता है इस टाइप की, मतलब ये दोनों साइड है, इस टाइप से बना हुआ है, अर्थ के पोल से नॉर्थ से साउथ पोल में बना हुआ है। लेकिन जब इस तरीके की एक साइड से काफ़ी ज़्यादा बमबारी होती है इसके ऊपर सोलर विंड पे, तो क्या होता है एक साइड से ये वाला एरिया, अब ये वाला एरिया देखो, ये सारी हमारी क्या है, ये सारा मैग्नेटिक फील्ड है। तो जिस साइड से सोलर विंड पड़ रही है इसके ऊपर में, उस साइड से ये क्या कर रहा है, इस साइड से कंप्रेस हो जा रहा है और दूसरी साइड को फैल जा रहा है इस तरीके से, दूसरी साइड को इस तरीके से फैल जा रहा है। तो ये जो टेल क्रिएट हो रही है इसको बोला जा रहा है जियो टेल। जो टेल क्रिएट हो रही है मैग्नेटिक फील्ड की एक साइड को सबसाइड होने के कारण, उसको बोलेंगे हम जियो टेल। और मून जो है, मून का ये ऑर्बिट है मून का। अब यहाँ पे तो ये अर्थ की मैग्नेटिक स्फीयर से बाहर है, लेकिन छः दिनों के लिए ये इस टेल वाले रीजन के अंदर आता है।
छः दिन के लिए यहाँ पे आता है और यहाँ पे अच्छी ऑब्जर्वेशन कर सकता है ये अर्थ के सरफेस के ऊपर भी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है इसके ऊपर में, जब इस रीजन के अंदर आएगा तो अच्छे से हमारा जो Chandrayaan 2 है वो ऑब्जर्वेशन कर सकता है हमारे Moon की अच्छे तरीके से। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे, पुराना टॉपिक है, लेकिन जियोटेल समझना जरूरी है। जियोटेल क्या, सन एमिट करता है सोलर विंड कंटिन्यूस तरीके से चार्ज पार्टिकल को, और अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड उसको ऑब्स्ट्रक्ट करती है, उसको रोकती है और जीवन को संभव बनाती है। अर्थ के ऊपर में इसके कारण क्या हुआ, एक एनवेलप बन गया है, उसके कारण अरोरा भी हमने देखे हुए हैं, जो लाइटनिंग टाइप होती है वो भी इसमें होती है। आदित्य मिशन में हमने देखी थी ये चीज़ें डिटेल में। तो यहाँ पे अर्थ जो है, जो सन की साइड फेस कर रहा है, वो थोड़ा अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड उस साइड कंप्रेस हो जाता है, दूसरी साइड को वो लंबा हो जाता है और एक टेल बनती है, ओके, और वो टेल कवर कर लेती है हमारे Moon, Moon को भी। जब Moon उस एरिया से पास करता है तो वहाँ पे अच्छे से ऑब्जर्वेशन की जा सकती है और इसी को बोला जाता है जियोटेल। तो जो एक पूंछ क्रिएट होती है अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड की, क्यों? क्योंकि सोलर विंड एक साइड से उसके ऊपर पड़ रही है, तो जो पूंछ क्रिएट होगी उस पूंछ को बोलेंगे जियोटेल। और ये हमारे छः दिन होती है एक मंथ के अंदर में, 29 या 30 डेज़ के अंदर में छः दिन होगी, तो छः दिन याद रखना है बस, बाकी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जियोटेल ध्यान में रखो बस। अब आया यहाँ पे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम। ये वाला प्रोग्राम, प्रीलिम की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है, प्लस जर्नल समझने के लिए, क्योंकि ये वाली जो बातें हैं ये आपको 4-5 सालों तक काम आएंगी। इस साले, इस साल वाले प्रीलिम के अंदर में, अगले, उससे नेक्स्ट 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 पूरी ज़िंदगी वाले प्रीलिम के अंदर में 4-5 साल तो एटलीस्ट काम आएंगी, और 4-5 भी नहीं मतलब 15-20 साल आपको काम आएंगी आएंगी ये वाली चीज़ें। पहली बात तो मैंने आपको बता दिया कि सब लोग चांद के पीछे पागल हैं। चांद के पीछे सब लोग पागल हैं क्योंकि वो साउथ पोल के ऊपर में अपना स्टेशन बनाना चाहते हैं। साउथ पोल में स्टेशन बनाना चाहते हैं क्योंकि उसके कुछ एडवांटेज हैं। वहाँ से एक तो आप एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन कर सकते हो, पूरे संसार को देख सकते हो अच्छे से बिना अर्थ का मैग्नेटिक स्फीयर उसके कॉन्टैक्ट में आए हुए, तो बिना ऑब्स्ट्रक्शन के अच्छे से ऑब्जर्व कर सकते हो। दूसरा, अगर मार्स के ऊपर जाना है तो Moon का जो ग्रेविटेशन है, जो ग्रेविटी है वो कम है। अब कम है तो मतलब वहाँ से अगर आप लॉन्चिंग करोगे मार्स के ऊपर तो ईजिली पहुंचोगे, कम आपका खर्चा होगा उसके अंदर में। म-, आ, फिर उससे पहले अगर मार्स के ऊपर डायरेक्ट जाना है तो वो तो जा नहीं सकते। मैंने आपको बताया जब भी आप स्पेस के अंदर जाते हो, रेडिएशन और ग्रेविटी कम होने के कारण आपकी बॉडी टूटने लगती है, मतलब बेसिकली आप मरने लगते हो स्पेस के अंदर में। बिना सांस सूंस तो आप ले रहे हो, लेकिन फिर भी दूसरे वाले जो सिस्टम है आपके बॉडी के सिस्टम फेल होने शुरू हो जाते हैं। जितना लंबा समय रहोगे उतना ज़्यादा इंपैक्ट होता है। तो अगर आपने मार्स के ऊपर जाना है तो आपको चेक करना पड़ेगा लंबे समय तक कि आप स्पेस के अंदर कैसे रहते हो। उसके लिए Moon का साउथ पोल बेस्ट लोकेशन है, वहाँ पे आपको बेस बनाना है। तो सब लोग पागल हैं उसके ऊपर। साउथ बेस के ऊपर ही क्यों पागल है? क्योंकि साउथ बेस के ऊपर एक तो पानी मिलेगा, वाटर आइस काफ़ी ज़्यादा है, पानी से आप हाइड्रोजन निकाल सकते हो, हाइड्रोजन को fuel use as a fuel use कर सकते हैं रॉकेट में। अगर आपको अर्थ से फ्यूल लेके जाना पड़ रहा है तो, तो फिर आप एज मतलब गधे की तरह उठा उठा के मर जाओगे। कितना फ्यूल लेके जाओगे यहाँ से, पानी कितना लेके जाओगे, रोटी खाने के लिए लेके जाओगे, क्या करोगे? तो एक तो आइस प्रेजेंट है या हम बोलेंगे वाटर प्रेजेंट है।
वाटर प्रेजेंट है तो पानी से आप खेती भी कर सकते हो। प्लस जो रेगोलिथ, जो मिट्टी है वहाँ की, या मतलब जो रॉक का मतलब ऐसे गिरा होता है, अनकंसोलिडेटेड टाइम का सब्सटेंस गिरा होता है, या मिट्टी मान लो इसको सिंपल भाषा में, रेगोलिथ है वहाँ पे पड़ा हुआ, मतलब ऐसा नहीं ठोस नहीं है पूरे तरीके से कि रॉक तोड़नी पड़ेगी, मिट्टी टाइप पड़ी हुई है, उसके आप घर बना सकते हो बड़े आराम से। ओके, घर से आप छुपे रह सकते हो, ये काम किया जा सकता है। एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन वहाँ पे की जा सकती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा हमारे द्वारा सिस्टम बनाने की आवश्यकता है, जो कि जैसे three D printing, three D printing I guess हमने कर लिया है बायोटेक्नोलॉजी में। थ्री डी प्रिंटिंग में क्या करोगे, रेगोलिथ का यूज़ करके सीधे डायरेक्ट घर बनाते जाओगे वहाँ पे, तो ये भी फ़ायदेमंद चीज़ है। बेसिकली मून का जो सदर्न सरफेस है उसके ऊपर स्पेस स्टेशन बनाने के लिए सब लोग पागल हैं। इंडिया ने Chandrayan 1 लॉन्च किया तो पता चला कि पानी प्रेजेंट है। अब पानी प्रेजेंट है उसके बाद में सब लोग पागल हो जाते हैं कि सब लोग मिशन भेजेंगे मून के ऊपर, और मून से हम पूरे एटमॉस्फेयर, पूरे बाहर के ब्रह्मांड की तरफ एक गेटवे की तरह यूज़ करेंगे, उसको एक स्टेशन बनाएंगे, उसके ऊपर रहेंगे। तो ये सब चीज़ें सब लोगों ने करना शुरू कर दी। अब यूएस गवर्नमेंट को भी, यूएस गवर्नमेंट ने 1972 में लास्ट टाइम मून के ऊपर पैर रखा था। अब इनको भी लगता है कि हमें भी, उसके बाद तो मतलब 72 के बाद इन्होंने सोचा कि क्यों कचरा, मतलब इतने सारे पैसे आप लगाओगे। उस समय तो स्पेस रेस थी, यूएस रशिया के बीच में स्पेस रेस थी, और ये अपनी बजट का 15-15% स्पेस में ही लगा दे रहे थे, क्योंकि ये तो कंपटीशन कर रहे थे एक दूसरे से। ओके, तो उस समय तो काफ़ी पैसे लगाए। ये वाले जो मिशन होते हैं बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं, और जैसा मैंने बोला अगर स्पेस स्टेशन बनाना है तो इंडिया का पूरा बजट एक साल का पूरा लगाना पड़ेगा आपको। तो इसीलिए यूएस गवर्नमेंट ने बाद में छोड़ दिया काम कि डेवलपमेंट पे फोकस करो, क्यों फालतू के अंदर में ऐसे मिशन वगैरह लॉन्च करके अपने पैसे बर्बाद करने। लेकिन 2009 के बाद में सब सारी जो स्पेस एजेंसीज थी इन सबको ख्याल आता है कि हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। अब उसी के अंदर में इंडिया Chandrayaan 2 भेजता है 2019 के अंदर में। उसके ऊपर पूरा वर्ल्ड देख रहा था कि साउथ पोल के ऊपर में हमें जानकारी चाहिए, because south pole के ऊपर सब जाना चाहते हैं, और NASA तो खासकर उसके ऊपर नज़र गड़ाया था। उसमें हमारा लैंडर और रोवर फेल होता है। अब Chandrayaan थ्री, थ्री हम लॉन्च कर रहे हैं, लेकिन उसी के साथ में हमारा 2017 के अंदर में ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा बोला जाता है कि हम फिर से मून के ऊपर जाएंगे। और 2024 के अंदर में हमारे दो लोग, एक मेल और एक फीमेल, दो लोग हमारे मून के सरफेस के ऊपर पैर रखेंगे। तो ये बेसिक आ रहा है, मतलब पूरा सब लोग मून के पीछे पागल हैं, बेसिक बात। तो इसी में हमारे पास प्रोग्राम आता है Artemis program. Artemis Greek mythology के अंदर में गॉड माना जाता है, और ऐसे तो मतलब हंटिंग का गॉड भी है, लेकिन कुछ स्टोरीज़ के अंदर में इसको मून का गॉड भी माना जाता है। तो उसके नाम के ऊपर इन्होंने रखा हुआ है कि ये हमारे पास में लूनर के साउथ पोल पे, जहाँ पे Chandrayaan 2 था, वहाँ पे दो पर्सन को उतारेगा 2024 में, और एक उसमें वुमेन होगी, फर्स्ट वुमेन और एक मैन होगा। मैन तो पहले भी जा चुके हैं हमारे पास 1969 से लेके 72 तक, 11 या 12 आदमी, I am not sure about that, उतने वहाँ पे लैंड कर चुके हैं, लेकिन फर्स्ट वुमेन होगी तो उसमें दो पर्सन लैंड करेंगे उसके ऊपर।
NASA का प्रोग्राम होगा मेनली फंड मतलब मेनली वो कर रहे हैं, लेकिन इसके अंदर में बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है। जैसे इसके अंदर में हमारे पास में ऑस्ट्रेलिया, जापान, ब्राज़ील और European Space Agency, India नहीं है इसमें, और चाइना वगैरह भी नहीं है, लेकिन बाकी सारी एजेंसी छोटे छोटे काम कर रही हैं। प्लस प्राइवेट सेक्टर का भी काफ़ी बड़ा रोल है। प्राइवेट सेक्टर के लॉन्चर वगैरह यूज़ किए जाएंगे इसमें। स्पेस एक्स हो गया, फिर जेफ बेनो बेजोस की ब्लू ओरिजिन कंपनी है, फिर लॉकहीड मार्टिन, काफ़ी सारी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जिनको साथ में जोड़ा हुआ है इन्होंने। तो बेसिकली काफ़ी बड़ा मिशन है ये, काफ़ी सारे पैसे लग रहे हैं इसके अंदर में। इसके अंदर में अराउंड दो लाख करोड़ के करीब में पैसे लगेंगे। हम कितने लगा रहे हैं गगनयान पे? दस हज़ार करोड़। तो आप समझ लो एक Artemis प्रोग्राम के लिए दो लाख करोड़ लग रहे हैं। स्पेस स्टेशन बनाना है तो उसके लिए बीस तीस चालीस लाख करोड़ रुपया लगेगा। अब उतना यूएस भी नहीं लगाएगा फालतू के अंदर में इतना सारा, because ऐसा नहीं कि आपको Moon पे स्पेस स्टेशन बनाओगे तो आपको कुछ अचंभित करने वाला ही कोई इनकम मिलेगी। पैसे आपके सिर्फ लगेंगे, उसमें मिलेगा कुछ भी नहीं आपको। स्पेस टूरिज्म स्टार्ट होता है तो अलग बात है, लेकिन ऐसे तो सिर्फ पैसे लगेंगे आपके, तो उसके लिए सब लोगों को साथ में आना पड़ेगा। अब इसमें करेंगे क्या ये, उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर में दो तीन चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी है। एक तो इसके अंदर में ये क्या बनाया इनके द्वारा, NASA के द्वारा बनाया गया एक रॉकेट लॉन्चर। यह है रॉकेट लॉन्चर और ये बाहुबली रॉकेट लॉन्चर है। स्पेस लॉन्च सिस्टम इसको बोला जाएगा। इसके वेरियस वेरिएंट हैं, ब्लॉक वन, ब्लॉक वन बी, इनको टेस्ट किया जाना है अभी, ठीक है, अभी मतलब टेस्ट नहीं किया गया। लेकिन ये बाहुबली इसीलिए मैंने बोला, हमारे पास में क्या है, हम बोलते हैं जी एस, हमारा G S L V Mark three हमारा बाहुबली है, मतलब जो हमारा बाहुबली है उसको बोलते हैं हम कि वो दस हज़ार फेंक सकता है कहाँ पे, हमारे लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर में, और चार हज़ार तक वो फेंक सकता है हमारे जी टी ओ या जियो सिंक्रोनस या हमारे जियो स्टेशनरी ऑर्बिट के अंदर में। तो मतलब एक छत्तीस हज़ार के ऊपर में किलोमीटर ऊपर वो फेंक सकता है कितना, चालीस, चार हज़ार और दस हज़ार वो फेंक सकता है लो अर्थ ऑर्बिट के ऊपर, मतलब पाँच सौ छः सौ किलोमीटर। जो ये आपको बोल, बोला जा रहा है कि ये फेंक सकता है दस हज़ार किलोमीटर पाँच सौ छः सौ तक, उसी एरिया के अंदर में ये वाला जो बाहुबली है ये आपको यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग डेढ़ लाख, डेढ़ लाख के जी तक ये ऊपर उतना फेंक सकता है। मतलब हमारा जितना सिस्टम फेंक सकता है उससे भी ये पंद्रह गुना ज़्यादा है। तो जो हमारा बाहुबली है उसका भी, उसके बाप का भी बाप है ये। उससे पहले भी इनके पास में रॉकेट लॉन्चर है सैटर्न we, वो भी मतलब काफ़ी ज़्यादा इसी लेवल का है, वो भी स्पेस लॉन्च सिस्टम वाले लेवल का ही है। तो मतलब जितना हमारा वाला ये छोटे छोटे हमने बच्चे बनाए हुए हैं, ये उनका सबका बाप है, ये उससे भी पंद्रह गुना ज़्यादा ऊपर छोड़ रहा है। तो ये सुपर हैवी लिफ्ट रॉकेट है इनका, NASA का। तो एक तो इसका नाम याद कर लिया, इसका यूज़ करेंगे हम इसके अंदर में, ओके। सिर्फ इसी का यूज़ नहीं करेंगे, हम यूज़ करेंगे स्पेस एक्स के रॉकेट का भी और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन का भी, लेकिन ये भी मतलब मेनली यूज़ किया जा रहा है इसमें। ये NASA का रॉकेट है, याद कर लिया।
अब दूसरा, अगर दो आदमियों को आपने भेजना है तो एक डब्बे के अंदर भेजोगे, उस डब्बे का नाम है ओरियन। तो ये वाला जो बॉक्स है उसके अंदर में आदमी बैठ के जाएंगे, ओके। तो ये ध्यान रखना, इसका नाम है ओरियन। ओरियन क्या है? एक क्रू व्हीकल है। क्रू इसके अंदर में मतलब दो आदमी और ये व्हीकल है उनका, उसके अंदर बैठ के जाएंगे ये, ओके। और रीयूजेबल होगा, मतलब ये वापस भी आएगा घूम के, ऊपर तो जाएगा लेकिन वापस लोगों को लेके भी आएगा वापस। इसको लॉकहीड मार्टिन ने क्रिएट किया हुआ है। तो अब ये बात आ गई। उसके बाद एक और बात जो आपने ध्यान रखनी है वो है लूनर गेटवे। पहले तो इन्होंने एक बड़ा सा रॉकेट लॉन्चर बनाया जो कि बाहुबली का भी बाप है। उसके बाद इन्होंने बनाया एक ओरियन, एक डब्बा बनाया जिसके अंदर में दो आदमी बैठ के जाएंगे, ओके। उसके बाद एक लूनर गेटवे। लूनर गेटवे क्या है? स्पेस स्टेशन है ये। स्पेस स्टेशन क्या होता है? हमारी अर्थ के 300-400 किलोमीटर ऊपर एक सैटेलाइट घूम रही है जिसमें आदमी रहते हैं, उसको बोला जाता है स्पेस स्टेशन। और इसी कंटेक्स्ट में जब ये तो हमारी अर्थ के अराउंड घूम रही है, जब कोई स्पेस स्टेशन मून के अराउंड घूमेगा उसको बोला जाएगा लूनर गेटवे। ये NASA वालों का एक सैटेलाइट जो कि मून के अराउंड घूमेगा जिसके अंदर में 3-4 आदमी रहेंगे, उसको बोला जाएगा लूनर गेटवे। और ये कुछ समय तक इनके द्वारा रखा जाएगा, जैसे स्पेस स्टेशन है। उसके बाद में फिर अर्थ, अ, मून के साउथ पोल के ऊपर में हम बेस बनाएंगे। उससे पहले ये ऑब्जर्व करता रहेगा, ऊपर घूमता रहेगा उसके, ठीक है, इस तरीके से घूमता रहेगा। तो तीन चीज़ें देखी, एक हमने देखा डब्बा जिसके अंदर में आदमी बैठ के जाएंगे मून के ऊपर में, ठीक है, मून पे उतारेंगे। दूसरा हमने देखा एक सैटेलाइट जो कि यहाँ पे लगा हुआ है, जो जिसको मून के अराउंड घुमाया जाएगा, ओके। और एक लॉन्चर देख लिया। तो ये चीज़ें देख ली। अब देखते हैं Artemis के अंदर में इसके तीन वेरिएंट हैं, मतलब तीन चीज़ें इसके अंदर में की जा रही हैं। तीन मिशन आएंगे इसके अंदर में 2024 तक या इससे ऊपर भी जा सकता है, वैसे जनरली 2024 है लेकिन 2028 तक भी जा सकता है, उतना इसका टाइम होगा। तो लूनर गेटवे सैटेलाइट है जिसमें आदमी बैठेंगे और वो घूमेगी मून के अराउंड, और ओरियन डब्बा जिसके अंदर में आदमी जाएंगे। अब इसी श्रेणी के अंदर में सबसे पहला जो इनका मिशन होगा उसको बोलेंगे Artemis 1। ये क्या होगा? एक टेस्ट फ्लाइट होगी, अनक्रूड होगी, इसमें कोई आदमी नहीं होगा। जैसे हमारे पास गगनयान मिशन है, गगनयान मिशन में भी दो बार हम बिना आदमियों के भेजेंगे अपना गोला घुमा के, ताकि ऐसा ना हो कि आपने फर्स्ट टाइम जब आप चेक कर रहे हो उसको उसी टाइम आदमी बिठा दिया आपने और आपका सिस्टम फेल हुआ, उनकी डेथ हो जाती है। तो ये सब चीज़ें नहीं होने देंगे, अनक्रूड होगा ये, ओके। तो ये बात हमने ध्यान में रख ली। और इसको स्पेस लॉन्च सिस्टम से लॉन्च करेंगे, ओरियन, ये मैंने नाम बता दिए, इनके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करना अब हमने, ओके। और इसको भेजेंगे रेट्रोग्रेड ऑर्बिट के अंदर में। अब इसका नाम मतलब ऐसे देख लो, अगर क्वेश्चन आया रेट्रोग्रेड मोशन क्या होता है पूछ सकते हैं, इनडायरेक्ट वे में यूपीएससी जड़ देती है छोटे मोटे कोई टॉपिक। इसका सिंपल सा मतलब आ रहा है, अगर बॉडी, ये वाली बॉडी और ये बॉडी घूम रही है एंटी क्लॉक डायरेक्शन के अंदर में, आपका अगर ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में घूमेगा, ये घूम रहा है हमारे पास में हमारा मून, मून घूम रहा है एंटी क्लॉक डायरेक्शन में, हमने एक सैटेलाइट फेंकी जो कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है, मीन्स जो बॉडी जिस डायरेक्शन में घूम रही है उसके अपोजिट में कोई बॉडी घूमेगी, उसको बोलेंगे रेट्रोग्रेड मोशन। और जो हम Artemis 1 है उसको रेट्रोग्रेड ऑर्बिट में छोड़ेंगे।
Restore America's ability to reach the moon with
तो यहाँ पे हम इसको देख सकते हैं इसके अंदर में। नेक्स्ट हमारे पास में यहाँ पे हम देखेंगे ये वाला अर्थ से हमारे पास में मिशन जा रहा है, अर्थ से यहाँ पे मूव कर रहा है, अब आराम आराम से जाएगा। यहाँ पे हमारे पास मून है,
propel an
ओके, तो इसको ऑब्जर्व करते रहो, मतलब किस तरीके से अभी इसके अंदर में कोई पर्सन नहीं बैठा हुआ है, इसको इस तरीके से फेंकेंगे।
trajectory with a translunar injection
अब इसने ऑर्बिट चेंज किया, अर्थ वाले ऑर्बिट से चला गया मून के ऊपर,
to enter a distant
अब मून का चक्कर लगाना शुरू कर दिया। तो यहाँ से अनक्रूड है, अभी इसके ऊपर कोई पर्सन नहीं है, तो ये चेक कर रहे कि क्या हम ऐसा कर सकते हैं या नहीं, और बाद में फिर इसी वाले मिशन के अंदर में आदमियों को भेजेंगे।
Orion.
तो अब ये हमारे पास में वापस आ गया। सेम मिशन होगा, अगर हम दूसरे वाले कंटेक्स्ट में बात करेंगे तो सेम तरीके से जाएगा, इसी तरीके से ये जाएगा। तो सेम तरीके से हमारी मूवमेंट होगी और ये क्या होगा, अनक्रूड होगा, इसमें कोई पर्सन नहीं होगा उस समय बैठा हुआ। तो ये बात ध्यान रखनी है। और उसके बाद रिट्रोग्रेड ऑर्बिट के अंदर में इसको डालेंगे। तो ये था Artemis वन। अब दूसरा जो जाएगा, दूसरा Artemis सेकंड, इसके अंदर क्या किया जाएगा, सेम तरीका जैसे हमने पीछे देखा, वो भी घूम के आएगा, चक्कर लगा के आएगा जैसे वो लगा रहा था, और उसके बाद वापस आएगा अर्थ के ऊपर, लेकिन इसके अंदर में पर्सन बैठे होंगे। अब इसके अंदर में भी हमने ध्यान रखना है, ये वाला मिशन हम लॉन्च कर रहे हैं, जैसे ये 2023 में, वो 2021 में लॉन्च कर रहे थे Artemis टू वाला सिस्टम। इसके अंदर में लोग बैठे होंगे, जो ओरियन जो डब्बा है उसके अंदर में लोग बैठे होंगे, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना है ये भी सिर्फ लूनर जैसे पिछले वाला घूम के आया था उसके अराउंड चक्कर लगा के आया था, उसके बाद वो, वो भी वापस आ जाएगा। ये लून के ऊपर, मून के ऊपर में लैंड नहीं कर रहे, सिर्फ चेक कर रहे हैं इस समय। एक साल के बाद में फिर से अब लॉन्च करेंगे ये, उसमें फिर लोग नीचे उतरेंगे। तो जैसा हमने पीछे देखा कि ये उसके अराउंड चक्कर लगा के वापस आ जाएगा। नेक्स्ट जो हमारे पास मिशन जाएगा उसके अंदर में वो लैंड करेंगे उसके ऊपर में। तो Artemis जो थ्री हमारा मिशन होगा उसके अंदर में हमारे पास में जाएगा ओरियन, जिसके अंदर में लोग बैठे हुए हैं, वो जाएगा स्पेस लॉन्च सिस्टम जो उनका रॉकेट है उसके ऊपर बैठ के जाएगा, और वो मून के साउथ पोल के ऊपर में लैंड करेगा, मून के साउथ पोल के ऊपर में लैंड करेगा। यहाँ पे हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। बेसिकली क्या हो रहा है, ये हमारे पास मून है, मून के ऊपर में जाएगा और ये लैंड करेगा नीचे, लेकिन ये उतना सिंपल नहीं है, ऐसा नहीं कि वो डायरेक्ट चला जाएगा। हमने एक और चीज़ देखी, ये तो ओरियन तो डब्बा था जिसमें लोग बैठ के जा रहे थे, इससे पहले भी धीरे धीरे करके छोटे छोटे पार्ट के अंदर में सैटेलाइट के पाँच छः पुर्जे छोड़े जाएंगे जिनको कि जोड़ दिया जाएगा यहाँ पे। और जो मून है, जैसे ये हमारे पास मून है, तो मून के अराउंड वो घूमेगी सैटेलाइट, जिसको जैसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वैसी एक सैटेलाइट लूनर गेटवे वो घूमेगी मून के अराउंड। यहाँ से जाएगा Orion mission, Orion mission attach करेगा उस सैटेलाइट के साथ में। उस सैटेलाइट के साथ में होगा एक, एक और सिस्टम जो कि नीचे उतारने के काम आएगा, लैंडर सिस्टम। उसमें बैठ दो पर्सन बैठ के जाएंगे, दो सैटेलाइट में बैठे रहेंगे और वो नीचे उतरेंगे ज़मीन के ऊपर में और स्टडी करेंगे उसकी थोड़े समय के लिए, और उसके बाद में फिर वापस आएंगे वो, और उसके बाद वापस आके फिर से वो जो ओरियन डब्बा है उसको छोड़ेंगे और उसको अर्थ के ऊपर लेके आएंगे, और जो सैटेलाइट है वो घूमती रहेगी, मून के अराउंड घूमती रहेगी, जिसके अंदर में आदमी होंगे, ठीक है, जिसको लूनर गेटवे बोला जाएगा। तो बेसिकली एक हमारे पास ओरियन सिस्टम है, एक लॉन्चर सिस्टम है, एक हमारे पास लूनर गेटवे एक सैटेलाइट है, ठीक है। तो इन सब सिस्टम का हमारा मेल है जो पूरा सिस्टम लॉन्च किया जा रहा है। तो 2024 तक इसके कंप्लीट होने की कंप्लीट तरीके से संभावनाएं हैं। तो यहाँ पे हमारा मून वाले जो मिशन है वो ख़त्म होता है। अब देखेंगे गगनयान मिशन के बारे में और कुछ और इन्फॉर्मेशन, लेकिन उनको देखते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.